हेलो हेलो वीडियो देखने वालो आज आपको हम दिखाएंगे फाइव स्टार होटल का शेफ के हाथ का बनावा पीजा वो भी पॉकेट फ्रेंडली रेट पे और कहाँ जी हाँ जेल रोड के पास शिव नगर के सोम बजार रोड पे आपके लिए बड़िया पीजा चलिए मेरे साथ लेट्स को चेल रोड पे ओम स्टार के बिलकुल सामने है फिटनेस फेक्टरी और इसके बराबर में जो सटक है इसी समबजार रोड तो ये है शिव नगर की सोम बजार रोड और बिलकुल मेरे सामने है बुद्धी राजा स्टोर जी हाँ ये जनरल स्टोर है यहाँ का बहुत फेमस ये एक लैंडमार्क आप कह सकते हैं उसी के बिल्कुल सामने छोटी सी गली में ये आपको साइन बोर्ड मिल जाएगा और इसी गली में आपको अंदर आना है गो पिजेरिया के लिए हिए तो लीजे हमारे सामने है को पिजेरिया ची कहा पिल्कुल छोटी सा क्यूट सा यह है उटलेट चले यहे वंदर जलए तो ये अंदर आएं ही आपको में बहुत दिखेंगे दो टेवल लगा और एक चीज़ और बता दूं इन्होंने थोड़ा बजार में अंदर करके दुकान लिए क्योंकि इनके जो थे पॉकेट वो थोड़ी सी लिमिटेट थी यह बहुत ज्यादा खर्चा नहीं कर सकते थे इसी वीजन से थोड़ा संदर शॉप ली है यही रीजन इन्होंने मुझ सब्सक्राइब अच्छे बड़ी मार्केट में लेकर आना चाहता हूं क्या टाइमिंग्स अशॉप की लेवन एम टू एवन पीम और प्रॉप स्विगी पर भी हैं और किसी दिन आफ भी रखते हो दिए और वेच नॉन बेच दोनों सब्सक्राइब जोनों सव दोनों रहा और हम नॉन वेज भी फ्रेश यूज करते हैं अगर मैं आपको कहूं कि कोई एक पीजा कोई आपका गराग आता है यार मैं आया हूं आप कौन सा पीजा सजेस्ट करोगे तो वह कौन सी चीज होगी अगर कस्टमर हमारा बोलेगा कि वेज में सब करना है तो मैं उसको तंदू अगर नॉन वेज में अगर वह बोलेगा तो कस्टमर को मैं मिक्स टॉपिंग पीजा सब करूँगा तो कि मिक्स टॉपिंग हमारा बहुत अच्छा है और बहुत मोर्स सेलिंग में है ठीक रहूं थैंक्यू सो मच हमारे से बात करने तो लीजे हमारे लिए बन रहा है फ्रे तो लेजिए साथ इंची पीजा का बेस तयार है और यह गया पीजा आधेव ग्यूंस में क्या है अच्छा तो यहकं बेस के ऊपर सास लगा दी गया ऑफ और पीजा बेस सास डो पर टास डाली के बहए जो पिजा बेस सास है उसमें का का ड़ते लिए वाप्तिर वहमारी हो में होती हम ह springs फॉश्य हम से इस Alexis हमनाते है चीजे बताओ उसमें क्या होता है क्या स्पेशेलिटी रहती है क्योंकि मेन वही है थोड़ा साइडिया दीजे क्या इसके अंदर सर दॉटा कर्का माथ नियं और गार्ली के साथ तंदूरी रेडिमेट थी और अब यह गया है लिक्विड चीज यह भी रेडिमेट है कि टीन टाइप के चीज यूज होते हैं लिक्विड चीज जा चुका है और अब यह प्रोसेस चीज है यह गया देखें बिल्कुल भर दिया गया है बेस को सांस आने की जगा नहीं छोड़ी इतना चीज डाल दिया गया है और यह गए शिमला मिर्च आज प्याच महंगाई के जमाने में प्याच आपके वहां क्या रेट कल रहा है मैं कल ही लेकि आ और यह गए टमाटर है तो अब आगे हैं पनीर के टुकड़े तंदूरी जो सॉस है उसमें अच्छे से इसको नला दिया गया है पूरा तंदूरी सॉस के फ्लेवर्स पनीर के उपर और यह बढ़िया से पूरा भर दिया गया है पनीर से और फाइनली चीज नमबर तीन मोजरेला जी हाँ मोजरेला चीज डाल दिया गया है और हमारा सज्जाया हुआ पीजा अब जा रहा है अवन में भाइया क्रिस्सा कर देना बड़ी आसा कितनी रियल लगेगी इसको बनते में दस मिनट डॉमिनोस की वर्ल्ड फेमस आपने गार्लिक ब्रेड खाई होगी यह उसी का कहूंगा मैं इंस्पाइड बहुत तयार हो रही है कि डॉमिनोस जैसी गार्लिक ब्रेड यह गया चीज नंबर वन लिक्विड चीज थोड़े से गए वैजी यह है अलपी नोज थोड़ा सा प्याच तो यह गये कौन्स और यह गया चीज नंबर टू प्रोसेश चीज और इसमें भी तीसरा नंबर चीज का मौजरेला चीज काम फ़क्राइब तीस कि अंबरक्राइब दक बच्षाई प्राइब बुड़ına ज़दाद कर लाऊ़ाब कर दो चो को चाहरे ज़देगा ह। लूआ ज़देगाव ज़देगाँ प्रुमिनोस प्रुमिनोस लाँ ज़देगा फ्रुमिनोस तो लीजे पीज़ा और गार्लिक ब्रेट तयार है और एक स्पेशल पीज़ा और तयार हो रहा है हमारा तो पीज़ा की आपको शकल दिखाते हैं यह देखिए पनीर दिखाया था उको तीन टाइब के चीज से इसमें उपर से पनीर इसकी प्राइज है एक सो साट रुबे यह देखिए है ना लोकवाइस सुपर आसम और इसके बराबर में यह देखिए डॉमिनोस जैसी गार्लिक ब्रेट बट डॉमिनोस में आपको नॉनमेज गार्लिक ब्रेट नहीं मिलेगी यहां पर आपके फास ऑप्शं है कि आप नॉनम् समेश गार्लिक ब्रेटे कर सकते हैं लेज आज हम वेज़ीटेरियन से नहीं मेंहाने और पनीम टिक्के वाला थाल्यव February है आgestellt Islamaguya छूंट बहू नहीं है यह देखें यह देखें तो यह देखें बड़िया सा गरम मा गरम केस करते हैं पहली भाइट खापते हैं ऐसा लग रहा है कि कोई बिल्कुल फ्रेश चीज खाई जा रही है जब मैं ब्रेंडड कोई पीजा खाता हूँ यह फील नहीं आती जो इसका बेज है उसका भी एक बहुत अच्छा फ्लेवर है यह नहीं है कि उपर चीज है वेजी है उसी का फ्लेवर है जो बेज है वो भी बहुत शानदार है तो मुझे यह बहुत पसंदा है मैं यह पूरा पथाने वाला हूं चीर्स तो गार्लिक ब्रेड देखते हैं 110 यानि 110 रुपे का है और मुझे हमेशा बीच वाले पीस गार्लिक ब्रेड के पसंद आते हैं लेकिन इसमें इतना चीज होए बाई कैसे खाऊंगा यह मैं कितना चीजी चीजी आप नॉन्वेज पसंद करते है तो आप नॉन्वेज वाला भी गार्लिक ब्रेल दे सकते हैं यह देखिए एक तो गरम इतना उपर से चीजी इतना ऐसी खांगे देखते हैं कि वह कि तूफूड कि अब पर देखते हैं कि पीजा और गार्लिक ब्रेड बहुत सारी जगा मिलता है बहुत अच्छे अच्छे ब्रैंड लेकिन मेरे साथ क्या होता है मैं जब यह पीजा खाता हूं ब्रैंडेड वाले मेरा पेड तो भर जाता है बट कहीं ना कहीं दिल नहीं भरता क्योंकि कोई ना कोई मुझे कमी महसूस होती है और वह कमी होती है बेस की लेकिन यहां पर ना मुझे टॉपिंग में कोई कमी लगी ना कोई बेस में फुल लॉन हाइली रेकमेंडेड फ्रॉम माई साइड तो ली जिए सिंगल टॉपिंग पीजा यह हमारे सामने पेश है इसमें मैं थोड़ा सा तड़का लगा रहा हूं हर्ब्स का चिली फ्लेक्स का हलका सा मैंने तड़का लगा लिए और इसकी कीमत है में pm का 199 रुपे में के unlimited किdoc को थे दोस बेंटे भी नहीं मैं एक खाये दो घु से लेक ब्लाटे तो आप मेरे पस आगे शिकैरद करना लेकिन 130 9 रुपे में अन्लिम्टेट ऊप कहा सकते हैं कि फ्रेश 152 मना हुआ हाई क्वालिटी चीज यूज़ गया हुआ, बड़िया से वेजीज, कोई चीज की कमी नहीं, और सिंगल अगर आप खाना चाते हैं, इसकी कीमत है सत्तर, लेकिन अगर आप फूड़ी हैं, पीज़ा आपकी जान है, जितना मज़ा खाए, जितना मर्दी खाए, अगर आप फ्रेश, जिहां, अगर आप फ्रेश खाना जाते हैं, हाई क्वालिटी फूड खाना जाते हैं, तो मैं कहूंगा कि राहूल का गो पिजेरिया आप जरूर ट्राय करें, लोकेशन थोड़ी अंदर जरूर है, लेकिन फूड एवन है, एवन, मेरी तरफ से हाईली र पसंद आया होगा, आसपास रहते हैं, जेल रोड, जनगपूरी, तिलक नगर, सागरपूर, कहीं भी हरी नगर, यहां आना जाना होता है, तो एक बार, राहूल की शौप का गो पिजीरिया का ये पीजे, फ्रेश पीजा, आपको खाके लगेगा कि आपने पीजा खाया, ऐ आपका पेट तो भरेगा भरेगा, साथ में सुवाद भी रहेगा, ऐसा है ये पीजा, होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, लाइक, शेर, कमेंट करना ना बोले, थैंक यू फो वाचिंग, बुबाइ